Hello students, Class of Achievers में आपका स्वागत है। और हम सोल्व कर रहे थे force and laws of motion की एक्सरसाइज का। तो इसके पहले क्वेश्चन तो हमने कर दिए थे, ये क्वेश्चन नंबर 18 आज सोल्व करेंगे। तो देखिए इसकी स्टेटमेंट मैं समझा देता हूँ, फिर उसके बाद आंसर को करते हैं। यहाँ बोलता है how much momentum will a dumbbell of mass 10 kilogram. तो देखिए आपको ध्यान रखना है कि मास जो है किलोग्राम में होना चाहिए, टाइम सेकंड में, और वेलोसिटी या स्पीड जो है मीटर पर सेकंड में होनी चाहिए। तो यहाँ पे मास किलोग्राम में बिल्कुल सही बात है। ट्रांसफ़र टू द फ्लोर, तो कितना मोमेंटम ट्रांसफ़र होगा फ्लोर में एक डंबल जो जिसका मास है 10 kilogram, if it is falls from a height of 80 centimetre. तो उसको 80 सेंटीमीटर की हाइट से हमने नीचे फ्लोर की तरफ फेंका, तो ये हाइट जो इसको हमें सेंटीमीटर से मीटर में चेंज करना पड़ेगा। और यहाँ पे बोल रखा है कि डाउनवर्ड एक्सेलरेशन जो वो 10 मीटर पर सेकंड लीजिए, मतलब ग्रेविटी का है, जितनी ग्रेविटी, तो ग्रेविटी का होता है 9.8 या 10 जो है वो, तो यहाँ पे एक्सेलरेशन लेने के लिए कहा है। तो यहाँ पे हम पहले लिखेंगे जो गिवन हमें क्या क्या दे रखा है, क्योंकि इससे हमें पता चल जाता है कि हमें फॉर्मूला कौन सा लगाना है और आगे क्वेश्चन को कैसे सोल्व करना है। तो एक्सेलरेशन है 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। और दूसरी चीज़ यहाँ पे बोलता है कि मास जो है, तो मास इसका दे रखा है 10 किलोग्राम। तो ये दो चीज़ें तो हमें क्लियर होगी। अब आती है इनिशियल वेलोसिटी की। तो डंबल को जब ऊपर से फेंका तो स्टार्टिंग में उसकी वेलोसिटी जीरो होगी, तो यहाँ पे आ जाएगा जीरो मीटर पर सेकेंड। तो देखिए यहाँ पे v जो हमें निकालना है, तो कैसे पता चलेगा हमें v निकालना है? तो मोमेंटम का फॉर्मूला जो होता है होता है m इंटू we. तो v फाइनल वेलोसिटी है, तो हमें फाइनल वेलोसिटी चाहिए तभी हम मोमेंटम निकाल सकते हैं, नहीं तो हम नहीं निकाल पाएंगे। इसके लिए जो फॉर्मूला लगेगा वो लगेगा v निकालने के लिए, वो लगेगा v square is equal to U square plus two A S. ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे, यहाँ से हमें v निकल जाएगा। तो देखिए v स्क्वायर, v तो हमें निकालना है, u हमारे पास zero plus two multiply by a जो कि है टेन मल्टीप्लाई बाय एक्सेलरेशन, नहीं s जो डिस्टेंस है, तो डिस्टेंस जो है वो 80 सेंटीमीटर, तो इसको हम कन्वर्ट करेंगे। देखिए ऐसा हमें देखा है 80 सेंटीमीटर, तो इसको सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करने के लिए डिवाइड कर देंगे 100 से, तो ये हो जाएगा 80 अपॉन में 100, मतलब मीटर में। तो एस जो आएगा हमारा वो आएगा 0.8 मीटर। तो इसकी जगह हम रख दिया 0.8। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए आ जाएगा ये 0 प्लस इससे मल्टीप्लाई करा तो 8 आ गया, और इसके बाद 2 से करा तो आ गया 16। तो v आएगा अंडर रूट सोलह तो इसका अंडर रूट देखिए निकालते हैं तो फैक्टर करके निकालते हैं। तो आप में से कई बच्चे बोलते हैं कि लगभग पूरा सोल्व कर दीजिए, तो मैं फिर से कर रहा हूँ इसको यहाँ पे सोल्व। तो टू एट जा टू फोर जा टू, इस तरह से। तो अंडर रूट में क्या करते हैं, जो सेम फैक्टर होते हैं उनका एक बना देते हैं, मतलब तो यहाँ पे दो, ये दो हैं तो इसका एक दो बना देंगे, वैसे ही यहाँ पे भी। तो टू मल्टीप्लाई बाय टू, क्योंकि दो का बना यहाँ पे पेयर, तो आ जाएगा चार हमारा आंसर। तो v आ गया चार मीटर पर सेकेंड। तो अब जैसे मोमेंटम हमें निकालना था तो मोमेंटम में रखेंगे अब, तो यहाँ पे आ जाएगा मास जो कि है ten multiply by V four, तो आ गया फोर्टी, क्योंकि मास था किलोग्राम में और वेलोसिटी था इसमें मीटर पर सेकेंड। तो ये हमारा मोमेंटम आ गया। तो ये मोमेंटम है जिसको वो ट्रांसफ़र करेगा, जो यहाँ पे पूछ रखा है फ्लोर में। अगर आपका अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। किसी और क्वेश्चन में डाउट है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बाय।